स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से सभी विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों को विद्यालय के नाम से E.Mail Id बनाने के लिए निर्देश जारी किया गया है, ताकि विद्यालय से संबंधित दिशा निर्देश, मार्गदर्शिका या अन्य आवश्यक सूचनाएँ सीधे विद्यालय के E.Mail Id के द्वारा शिक्षक शिक्षिकाओं को उपलब्ध कराया जा सके। इसके लिए सभी सरकारी एवं गैर सरकारी विद्यालयों को अपने विद्यालय के नाम से E.Mail Id बनाना है। इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपको विद्यालय के नाम से E.Mail Id यानी कि जीमेल अकाउंट कैसे खोलेंगे विस्तार से बताएँगे। मैं हूँ रविकांत भगत, मेरा यूट्यूब चैनल सुविधा 2010 में आपका फिर से स्वागत है। विद्यालय का हर काम विभागीय होता है और आज के इस इंटरनेट के ज़माने में सिर्फ एक क्लिक में विभाग के नीचे से लेकर उच्च पदाधिकारी आपका डेटा को निरीक्षण कर सकते हैं। इसके लिए आपके हर काम में शालीनता होना अति आवश्यक है। मेरा वीडियो का एक ही उद्देश्य रहता है, आप अपना काम स्वयं करें या आपके गहन देखरेख में हो। चूँकि विद्यालय का मेल आईडी बनाना विभागीय आदेश के अनुसार हो रहा है, इसके लिए एकरूपता की जरूरी है। अतः दिशा निर्देश के अनुसार विद्यालय की E.Mail Id इस प्रकार बनाना है। जैसे पहले विद्यालय का नाम लिखें, उसके बाद at the rate of Gmail dot com लिखें। कुछ उदाहरण के साथ ठीक से समझ लेते हैं। अगर विद्यालय का नाम नव प्राथमिक विद्यालय ऑटोडी है, यानी कि इंग्लिश में उसको लिखेंगे एन पी एस ऑटोडी, तो जीमेल आईडी होगा N N P S O T O D I H at the rate Gmail dot com. अगर विद्यालय का नाम प्राथमिक विद्यालय पुरांडी है, यानी कि पी एस पुरांडी, तो जीमेल आईडी होगा पुरांडी, पी एस पुरांडी सब स्मॉल लेटर में होगा at the rate Gmail dot com. अगर विद्यालय का नाम उत्क्रमित मध्य विद्यालय साल्डी है, यानी कि यू एम एस साल्डी, तो जीमेल आईडी होगा U M S Saldi at the rate of Gmail dot com. अगर विद्यालय का नाम मध्य विद्यालय आदित्यपुर है, यानी कि एम एस आदित्यपुर, तो जीमेल आईडी होगा M S Adityapur at the rate Gmail dot com. अगर मध्य विद्यालय का नाम कन्या मध्य विद्यालय दिंदली है, यानी कि कन्या एम एस दिंदली, तो जीमेल आईडी होगा K M S Dindli, K for Kanya, M for middle, S for school, Dindli, सब स्मॉल लेटर में होगा, ये याद रखना है। या जी एम एस, यहाँ जी का जी फॉर क्या होगा, girls, M for middle, S for school, Dindli.
अगर मध्य विद्यालय का नाम राजकीय मध्य विद्यालय ऊपरबेड़ा है, यानी कि राजकीय एम एस ऊपरबेड़ा, तो जीमेल आईडी होगा R M S Uparbeda at the rate of Gmail dot com. अगर विद्यालय का नाम उत्क्रमित मध्य विद्यालय कोलाबिरा है, यानी कि यू एच एस कोलाबिरा, तो जीमेल आईडी होगा U H S Kolabira at the rate Gmail dot com. अगर विद्यालय का नाम उच्च विद्यालय कुजू है, यानी कि विद्यालय के नाम के आगे और कुछ नहीं है, तो उस स्थिति में एच एस कुजू इंग्लिश में लिखते हैं, तो जीमेल आईडी होगा H S K U J U at the rate of Gmail dot com. एक बात और सोच लीजिए, एक ही नाम के दो विद्यालय हैं, तो जैसे उत्क्रमित मध्य विद्यालय साल्डी के नाम से दो विद्यालय है। इस स्थिति में एक विद्यालय का नाम होगा U M S Saldi zero one at the rate of Gmail dot com और दूसरा का नाम होगा U M S Saldi zero two at the rate of Gmail dot com. आप समझदार हैं, मैं क्या कहना चाहता हूं आप समझ रहे होंगे। अर्थात विद्यालय के नाम के आगे जो भी नाम है उसका पहला अक्षर लेकर विद्यालय का नाम के साथ at the rate of Gmail dot com जोड़ना होगा। साथ ही विद्यालय के सभी शिक्षक शिक्षिकाओं को भी E.Mail Id तैयार करने के लिए कहा गया है। विद्यालय के नाम से E.Mail Id बनाने के लिए आज इस वीडियो के माध्यम से हम एक एक स्टेप बारीकी से समझाएंगे। घबराने की कोई बात नहीं, कोशिश कीजिए, सफलता जरूर मिलेगा। आप अपना एंड्रॉयड मोबाइल से खुद अपने विद्यालय की E.Mail Id तैयार कर सकेंगे। इसके लिए आपको मेरा वीडियो ध्यान से और शुरू से अंत तक जरूर देखना होगा, ताकि आपको E.Mail Id तैयार करते समय किसी भी प्रकार का कोई समस्या उत्पन्न ना हो। E.Mail Id तैयार करने के लिए आपके पास जो जो डेटा जरूरत होगी, वीडियो देखते ही वह आपको पता चल जाएगा, उससे अपने पास रख लें। तो चलिए एक विद्यालय का E.Mail Id बना के दिखा देखते हैं, समझते हैं किस प्रकार विद्यालय के नाम से E.Mail Id तैयार किया जाता है। सबसे पहले आप गूगल क्रोम को ओपन कीजिए। ओपन करते ही गूगल सर्च बार खुलेगा। गूगल बार में टाइप करेंगे Gmail, G M A I L Gmail, और इसको सर्च करेंगे। इस प्रकार का एक पेज खुलेगा जिसमें लिखा है देखिए गूगल साइन इन। तो हम लोग को नया क्रिएट करना है, इसलिए देखिए यहाँ लिखा हुआ है क्रिएट अकाउंट और राइट साइड में लिखा है नेक्स्ट। तो हम लोग को जबकि न्यू अकाउंट क्रिएट करना है तो ये क्रिएट अकाउंट में हम लोग देखिए टच कर देते हैं तो दो तरह का ऑप्शन आता है, एक for myself to manage my business, तो हम लोग फॉर माई सेल्फ करते हैं।
इसमें क्या है, चलिए आगे देख लीजिए क्या लिखा है, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। तो हम लोग जिस विद्यालय का E.Mail Id खोलेंगे उस विद्यालय का पहला नाम लिखेंगे। पहला नाम जैसे हम लोग अभी एन पी एस शिवपुर का एक अकाउंट खोलेंगे। देखिए एन पी एस और लास्ट नेम लिखेंगे Shivpur, S H I V P U R, Shivpur, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद देखिए राइट साइड में लिखा हुआ है नेक्स्ट, इसमें हम लोग नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करते ही एक दूसरा पेज खुलेगा, इसमें देख लीजिए basic information, enter your birthday and gender. तो अगर आपका विद्यालय ओपनिंग होने के बाद 18 साल हो चुका है तो आप विद्यालय का ओपनिंग डेट दे सकते हैं या नहीं तो अपना भी दे सकते हैं। इसलिए हम कोशिश करेंगे कि 18 साल से ऊपर हो जाए। जैसे सोच लीजिए कि अगर हम एक तो उदाहरण के तौर पर दे रहे हैं कि फरवरी 21 और 2010 को विद्यालय खोला हुआ है, ठीक है। तो इसमें अगर हम लोग इसको देते हैं और जेंडर देते हैं, चलिए फीमेल, और नेक्स्ट कर देते हैं तो क्या आ रहा है देख लीजिए, आता है देखिए अदर अकाउंट फाउंड। इसमें लिखा है create a new user, setting user, add new user, यानी कि ये अंडर 18 है इसलिए ऐसा हो रहा है, अदर अकाउंट खोज रहा है, इसलिए इसको हम लोग बैक जाएंगे और क्या करेंगे, इसको करेंगे अप्रैल एक, और इसको करेंगे उन्नीस सौ पचहत्तर, नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टी फाइव, ठीक है। और देखिए ये जेंडर में फीमेल दे दिए हैं क्योंकि उस स्कूल का जो मैडम है इसलिए उसको फीमेल दे रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करते ही अब दूसरा एक पेज खुलेगा, देख लीजिए चूज योर ईमेल एड्रेस। देखिए शिवपुर एन पी एस पहले से ये आपको ऑप्शन दे देगा, Shivpur N P S at the rate of Gmail dot com, N P S Shivpur seven at the rate of Gmail dot com. अगर हम लोग इसको करते हैं, क्योंकि देख, देखते हैं या क्रिएट ऑन, देखते हैं एन पी एस शिवपुर के नाम से अगर पहले ही बना हुआ है तो ये नहीं लेगा। देख लीजिए एन पी एस शिवपुर, और हम लोग नेक्स्ट करते हैं। देखिए that user name is taken, try another. ये अगर कोई लिया हुआ है, इस परिस्थिति में हम लोग इसको जीरो वन डाल देते हैं। जीरो वन डाल के एक बार देखते हैं, अगर जीरो वन में आता है तो ठीक है। इसमें भी देखिए जीरो वन भी ले लिया है, है ना। जीरो टू, जीरो टू में चलिए जीरो टू ले लिया है, ठीक है। यानी कि हमारा ईमेल आईडी हो गया N P S Shivpur zero two. इसको नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करते ही इसमें आता है add phone phone number, for example your number will be used, reset your password if you forget it. अगर मतलब फ़ोन नंबर देने से अगर आप पासवर्ड भूल जाएंगे तो उसको रिकवरी के लिए ज़रूरत हो सकता है। Receive video call and message, make Google service including ads more relevant to you, यानी कि गूगल सर्विस का बहुत सारा फैसिलिटी मिल सकता है। तो फिलहाल हम इसमें मोबाइल नंबर यूज नहीं करेंगे। देखिए नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे, देखिए लिखा हुआ है more option skip, yes I am in, यहाँ यस I am इन में क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे review your account info, you can use the Gmail address, sign in later, N P S Shivpur. देखिए ये क्रिएट हो गया है, इसमें एकदम स्पष्ट लिखा हुआ है एन पी एस शिवपुर और ईमेल एड्रेस है N P S C S H I V P U R zero two at the rate Gmail dot com. ठीक है, अब हम लोग इसको नेक्स्ट कर देते हैं। प्राइवेसी एंड टर्म, इसमें लिखा हुआ है, बहुत सारा नियम लिखा हुआ है, ये आप पढ़ सकते हैं, है कि नहीं। वाई वी प्रोसेस इट, ये सब है बहुत सारा। योर कंट्रोल, देखिए मोर ऑप्शन, इसमें ये जो टर्म एंड कंडीशन है इसमें एग्री कर देना है, I agree. जैसे एग्री करेंगे एक दूसरा पेज खुलेगा। अब हमारे एन पी एस शिवपुर के नाम से जीमेल आईडी तैयार हो गया है। अब हम लोग इस मेल से एक मेल भेज के देखते हैं ये सही है कि नहीं। देखिए सर्च मेल की जगह पीछे तीन बार है, इसमें लिखा है all inboxes, primary, social, promotion, shared, notes, important, send, schedule, outbox, drafts, all mail, spam, trans, calendar, contact, setting, help and feedback. ये बहुत सारा, बहुत सारा काम है, वो आप धीरे धीरे समझ जाइएगा। तो चलिए हम लोग ये देखिए, ये राइट साइड नीचे कॉर्नर में प्लस की चिन्ह है, इसमें हम लोग कर देते हैं।
टच करते ही इसमें क्या है देखिए, कंपोज मेल है, इसमें टू मतलब जिसको भेजना है, सोच लीजिए ये मेरा ही वाला में भेजना है। देखिए R K B at B H A K at the rate Gmail mail dot C O M, ठीक है, हो गया। अब सब्जेक्ट में क्या लिखना है, स्कूल का नाम लिख देते हैं, N P S Shivpur new ID, ठीक है, न्यू आईडी। अब इसमें कंपोज मेल में हम लोग क्या करते हैं, देखिए कंपोज मेल में सिर्फ हाई लिख के छोड़ देते हैं। और ये जो ऊपर में कॉर्नर ट्रायंगल एक तो ब्लू कलर का दिख रहा है, ये ट्रायंगल क्या है, सेंड का ऑप्शन है। और अटैच कुछ करना है तो हम लोग इसमें जो पिन है इस पिन में भी करके अटैच कर सकते हैं। तो मारते हैं, देखिए ये सेंडिंग जा रहा है, ये देख लीजिए पहला मैसेज जो है वो गूगल कम्युनिटी टीम से आया है, जो थैंकिंग वेलकम वेलकम मैसेज है। उसके बाद एक आया है जो पहले हम सेंड किए थे, और दूसरा फॉरवर्ड वाला है। ये इसका मतलब है ये आईडी सही तरह से चल रहा है। तो इस तरह से आप अपना E.Mail Id बना के अपना विभाग में जमा कर सकते हैं।
वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर अवश्य करें। अपकमिंग नेक्स्ट वीडियो के लिए यूट्यूब चैनल सुविधा 2010 को सब्सक्राइब करें और ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।